हेलो एवरीवन, मैं विनया आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं baigan ka bharta और उसके साथ urad ki puri. तो ये आज की अनोखी ऐसी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। लेकिन शुरुआत करने से पहले अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही में घंटी को भी दबाइएगा ताकि मेरी सारी अपडेट्स आप तक पहुँचे। तो सबसे पहले हम baigan ka bharta बना लेते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे भरते वाला बैंगन लिया है एक। तो इसे हम काट के एक बार चेक कर लेते हैं कि इसमें कीड़े वगैरह तो नहीं है ना। तो आप देख सकते हैं हमारा बैंगन जो है वो बिल्कुल साफ़ है। हम दो तीन जगह पे ऐसे ही कट मार के इसे चेक कर लेंगे। तो हमारा बैंगन जो है वो बिल्कुल साफ़ सुथरा है। तो बैंगन में हमने जो कट बनाया है उसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च। तो ये हरी मिर्च जो है वो तीखी वाली है, इसलिए मैं यहाँ पे दो ही डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से जितनी चाहे उतनी डाल सकते हैं। तो हरी मिर्च को बैंगन के अंदर डालने से पहले हम इसे हल्का सा कट देंगे ताकि बैंगन भूनते वक्त मिर्ची पे प्रेशर आके वो फट के उसमें से बीज जो है वो बैंगन से बाहर ना निकले, इसलिए हमने मिर्ची में कट्स मार दिए हैं। आप मिर्ची के साथ लहसुन भी बैंगन के अंदर डाल सकते हैं। तो अब मिर्ची डालने के बाद हम बैंगन को अच्छे से oil लगा लेंगे। तो बैंगन को हमने ऑयलिंग कर ली है, तो अब हम इसे भून लेते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे गैस ऑन कर दिया है। बिल्कुल धीमी आंच पे हमने बैंगन को काला होने तक अच्छे से भून लेना है ताकि ये अंदर से भी बिल्कुल अच्छे से पक जाए। तो जब तक बैंगन भून जाता है हम पूरी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे दो कटोरी urad ki roti का आटा जो है वो ले लिया है। ये आटा कैसे बनता है इसकी वीडियो की लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और साथ में आई बटन में भी मिल जाएगी। अब आधा चम्मच नमक डालने के बाद आटे को अच्छे से मिला के हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और आटे को गूंद लेंगे। तो अगर हम सिर्फ ज्वार की ही पूरी बनाते तो वो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाती क्योंकि उसमें बिल्कुल बाइंडिंग नहीं होती। लेकिन इसमें हमने उड़द भी डाली है तो उड़द थोड़ी सी स्टिकी होती है तो पूरी हमारी बिल्कुल ऑयली नहीं होगी। तो आटा गूंदते वक्त हमने यहाँ पे ठंडे पानी का ही इस्तेमाल किया है। तो आटा जो है आप जितना ज़्यादा गूंदेंगे उतनी ज़्यादा आपकी पूरियाँ जो है अच्छी बनेगी। तो मैंने बस पाँच से दस मिनट लगे हैं मुझे ये आटा गूंदने के लिए बिल्कुल अच्छे से। तो आप देख सकते हैं ये आटा जो है हमारा रेडी हो चुका है। तो अब आटे को हम सूती कपड़े से दस से पंद्रह मिनट के लिए अच्छे से ढक देंगे और तब तक हम baigan ka bharta बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा बैंगन जो है वो हमने अच्छे से भून लिया है और इसे ठंडा भी कर लिया है। तो अब हम इसके छिलके जो है वो निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कि कितने आसानी से इसके छिलके निकल रहे हैं।
तो बैंगन के सारे छिलके हमने निकाल लिए हैं और हरी मिर्च भी बिल्कुल अच्छे से भून चुकी है। तो अब जो डंठल है वो हम चम्मच से इस तरह से सेपरेट कर लेंगे। बैंगन और मिर्ची को हमने हाथ से अच्छी तरह से मैश कर लेना है। आप चाहे तो मैशर या फिर चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों चीज़ों को हमने अच्छे से मैश कर लिया है और यहाँ पे हमने कढ़ाई को गैस पे रखा है और इसमें हमने डाले हैं दो चम्मच तेल। आप कोई भी रेगुलर oil इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जैसे ही तेल गर्म हो जाता है तो हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच राई। अब राई डालने के बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा डालेंगे और उसके बाद हम इसमें आधा चम्मच लहसुन के टुकड़े डाल देंगे। लहसुन के टुकड़े डालने के बाद हम इसमें तीन चम्मच दरदरे कूटे हुए मूंगफली डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें एक छोटे साइज़ का प्याज डाल देंगे। प्याज डालने के बाद हम इसमें आधा चम्मच अदरक की पेस्ट भी डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे। आप चाहे तो इसमें टमाटर और मेथी भी डाल सकते हैं। अब ये सारी चीज़ें फ्राई हो जाने के बाद हमने इसमें बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी डालनी है और जो बैंगन हमने भून के रखा था वो हमने इसमें डाल देना है और उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा धनिया, ये सारी चीज़ें डाल देंगे और सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला लेंगे। हरी मिर्च को हमने बैंगन के अंदर ही भून के लिया था तो बाद में हमने हरी मिर्च का इस्तेमाल यहाँ पे नहीं करना है। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद भरते को हमें बिल्कुल ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस मीडियम फ्लेम पे हम इसे एक मिनट के लिए पकाएंगे और उसके बाद गैस बंद कर देंगे। तो भरता जो है हमारा रेडी हो चुका है। तो अब हम पूरी बनाना शुरू करते हैं। तो पूरी बनाने के लिए जो आटा हमने गूंद के रखा था उसे हम दोबारा एक बार अच्छे से गूंद लेंगे पूरी बनाने से पहले और उसके बाद हम इसकी छोटी-छोटी जो है लोई बना लेंगे पूरी बनाने के लिए। वैसे आप चाहे तो पूरी बेलते वक्त भी एक एक लोई बना के उसकी पूरी बेल सकते हैं, जो तरीका आपको आसान लगे उस तरीके से आप बना लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने दस लोइयाँ जो है बना ली है सारे आटे में से। तो अब एक एक लोई को हम थोड़ा-थोड़ा आटा लगा लेंगे और उसकी इस तरह से हल्के हाथ से बिल्कुल पूरी बेल लेंगे। पूरी को जो है हमने हल्का सा मोटा ही रखना है यहाँ पे, क्योंकि मोटी पूरियाँ जो है तेल में अच्छे से फूल भी जाती है और अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी बन जाती है। तो अगर आप चाहे तो पतली भी पूरियाँ बना सकते हैं, लेकिन पतली पूरी अगर आप बेलेंगे तो वो तेल में फूलेंगी नहीं और वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगी। तो दो पूरियाँ जो है हमने यहाँ पे बना ली है। तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो तेल को हमने बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया है। अब गैस को हाई फ्लेम पे करके हम तेल में पूरी छोड़ देंगे और उसके बाद हम गैस को बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और इस तरह से हल्के से हम पूरी के ऊपर टैप करते जाएंगे ताकि हमारी पूरी जो है वो बिल्कुल अच्छे से फूल जाए। गैस को हमें मीडियम फ्लेम पे ही रखना है।
और एक बार जिस साइड से हमने पूरी फ्राई की है उस साइड से हम दोबारा पूरी को फ्राई नहीं करेंगे, वरना पूरी में जो है वो बहुत ज़्यादा तेल चला जाएगा। तो अब हमने पूरी को पलट दिया है। अब दूसरी साइड से भी हम इसे इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और अब हम इसे पलटेंगे नहीं। तो आप देख सकते हैं हमारी पूरी जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त फूल चुकी है। तो अब हम इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे और गैस को हाई फ्लेम पे करके हमने तेल गरम कर लिया था और अब हमने इसमें दूसरी पूरी भी छोड़ दी है। तो पूरी डालने के बाद हम गैस को मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और दोबारा उसी तरीके से हम इस तरह से टैप करके पूरी को फुलाएंगे और दोनों साइड से बिल्कुल अच्छे से पूरी को फ्राई कर लेंगे। तो एक साइड से पूरी को एक ही बार फ्राई करना ये बहुत ही बेहतरीन ट्रिक है पूरी को ऑयली ना बनाने की। तो अब हम अच्छे से पूरी का तेल निकाल लेंगे और ऐसे ही हम सारी पूरियाँ जो है वो फ्राई कर लेंगे। तो पूरियाँ जो है हमारी रेडी हो चुकी है और भरता और पूरी जो है हमने एक प्लेट में सर्व कर ली है। तो आज की ये ऐसी यूनिक सी रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसी लगती है आपको ये रेसिपी ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में घंटी को भी दबाइए ताकि मेरी सारी अपडेट्स आप तक पहुँचे। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खाते रहिए, खिलाते रहिए और देखते रहिए Vinaya Kakade's cooking.